जिले में रेत माफियों के हौसले इतने बुलंद है कि वे अफसरों पर भी हमला करने में नहीं हिचक रहे हैं। ऐसा एक मामला सोमवार को सुबह सामने आया है, जब सावनेर के तहसीलदार और उनकी टीम ने वलनी कन्हान रेती घाट से रेती की उगाही करते एक ट्रैक्टर और रेत अवैध परिवहन करते दो ट्रैक्टरों को वलनी बस्ती में पकड़ा। खनन माफियों के हौसले इतने बुलंद है कि उन्होंने चाकू, लोहे के रॉड और डंडे का भय दिखाकर जान से मारने की धमकी दी। उसके बाद तहसील कर्मचारियों पर ट्रैक्टर चढ़ाने की कोशिश की। किसी तरह उन्होंने भागकर जान बचाई। इस बीच खनन माफिया दो ट्रैक्टर ट्रॉली लेकर फरार हो गए। इन ट्रैक्टर और ट्रॉली को खापरखेड़ा पुलिस ने पारडी और nagpur से ढूंढ कर लाया। राजस्व विभाग के अमोल देशपांडे इनकी शिकायत पर खापरखेड़ा पुलिस ने रेती तस्कर इलू अंसारी समेत 16 लोगों पर सरकारी काम में अड़ंगा डालकर आपराधिक बल प्रयोग कर भय दिखाना, जान से मारने की धमकी देना, राजस्व की चोरी करना सहित छह अलग-अलग मामले दर्ज किए हैं। पुलिस ने इलू अंसारी और ट्रैक्टर के तीनों ड्राइवर को पकड़ लिया। बताया जा रहा है कि तहसीलदार प्रताप वाघमारे, मंडल अधिकारी राजेश वखारे, कनिष्ठ लिपिक अमोल देशपांडे, कोतवाल नितिन वानखड़े, कोतवाल श्रीकांत केने प्राइवेट गाड़ी से वलनी बस्ती पहुंचे और रेती का परिवहन कर रहे दो ट्रैक्टर पकड़कर वलनी कन्हान रेती घाट में रेड मारने पहुंचे तो इसकी भनक रेती तस्करों को लग चुकी थी। रेती घाट में पांच से ज्यादा ट्रैक्टर रेत का उत्खनन कर रहे थे। तहसीलदार की टीम रेती घाट पहुंची तब चार ट्रैक्टर चालक ट्रैक्टर लेकर भाग गए और एक ही ट्रैक्टर रेती घाट में मिला। खापरखेड़ा थाने के एपीआई दीपक कांकरेडवार भी दलबल लेकर तुरंत घटनास्थल पर पहुंचे। BCN NEWS के लिए खापरखेड़ा से अरुण महाजन की रिपोर्ट।